दोस्तों नमस्कार मेरा नाब सोपाल सिंग राठोड़ो और मेरे यूटूब चैनल पर आप सभी का हर्दिक स्वागत करता हूँ दोस्तों आज का विश्य है अपन कोई भी प्रोपर्टी लेते हैं या कोई प्लोट लेते हैं तो हमें कौन-कौन से डोकूमेंट्स चेक करने चीए काफी लोगों के कमेंट्स आ रहे थे तो उस पे आज क्या-क्या डोकूमेंट्स अपने को देखने चीए जिनसे की अपनी प्रोपर्टी कनफर्म हो पाए दोस्तों यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो अपने यार दोस्तों को सेज़ जरूर करिएगा क्योंकि किसी का भला हो सकता है तो सबसे पहले डोकूमेंट्स की अपन बात करें तो सबसे पहला डोकूमेंट आता है टाइटल डोकूमेंट टाइटल डोकूमेंट के अंदर जिसके पास मालिकाना हक है वो किस आदार पे है जिस आदमी से अपन विक्रे जो कर रहा है प्रोपर्टी या जिससे अपन क्रे कर रहे है उसके पास उस जमीन का या उस लेंड का उस प्लेट का उस प्लोट का क्या डोकुमेंट्स है उसके पास कोई विकास प्रादिकन का लेटर है या नगरपाली का नगर निगम का अलोटमेंड लेटर है या किसी से उसने पर्चेज किया तो सेल डीड या रजिस्टी है क्या है डोकुमेंट वो सबसे पहले देखना जरूरी होता है first document की अपने यदि बात करें second document की बात करें तो वो आता है list of chain document जिसको बोलता है कि उसने खरीदा तो कितने आदमियों से रजिस्टी हुई उसमें सारी detail आती है सारा list of document आ जाता है कितने आदमियों ने मतलब कितने लोगों के पास purchasing हुआ है A से B, B to C, C to D या और भी ज़्यादा हो सकते हैं तो वो documents क्या है उसके पास वो देखना बहुत जरूरी होता है और इसके लिए यदि अपने को list of documents को verify करने के लिए अपने किसी अच्छे वकील से TIR भी करा देते हैं जो TIR के बारे में पहले बता भी चुका हूँ TIR से आपका verification हो जाएगा थर्ड documents की यदि बात करें तो उस से development authority या विकास प्रादिकर्ण या निगम या नगरपालिका से उसका possession letter मिलता है वो possession letter हेक नहीं है उनके पास में वो देखना बहुत जरूरी होता है यदि possession में नहीं है तो वो sale करने का वैसे अधिकारी नहीं होता है तो possession अमेसा लेना बहुत जरूरी होता है क्योंकि अपन जो property purchase करता है या जो भी plot, plate, villa, मकान जो भी अपन property, land purchase करता है उसमें अपनी जिन्दगी वर की गाड़ी कमाई है वो जाती है तो अपने को ये चीज़ देखने की जरूरत होती है चोथे documents की अधि बात करें तो अपने को देखना जरूरी होता है ये जो land है या property है, plot है, plate है वो mortgage तो नहीं है किसी bank के अधिन तो नहीं है कोई loan तो नहीं है या किसी sales card से लेकर उसको documents दे रेके, उसको लिखवार के हो तो original documents, मैं ये जो भी बता रहा हूँ ये original document अपन जब token money दें या अपन जो एक signing amount देते हैं साई देते हैं उससे पहले ये सारे documents अपने को देखने जरूरी होता है तो mortgage तो नहीं है किसी bank के या किसी संस्ता के या किसी व्यक्ति के पास में ये देखना जरूरी है पांचवे documents के अंदर अपने को देखने की जरूरत होती है यदि अपन कोई पुराना मकान ले रहे हैं तो उसमें पानी बिजली के bill कितने due है कुछ ज्यादा बड़ा due तो नहीं है वो देखना बहुत जरूरी होता है कही बार अपन property लेता है उस ताइम बात पता नहीं करते हैं बाद में बहुत बड़ा bill amount आ जाता है लाखों के अंदर कही बार तो वो देखना सबसे जरूरी होता है इसके बाद यदि अपन बात करें तो tax receipt tax receipt की यदि बात करें तो अधिकतर जगें यदि सेरों के अंदर बात करें तो कई जगे house tax लगता है कई जगे दूसरे कुछ नगरिय कर वगरा या कुछ taxes लगता है तो वो जमा कराना जरूरी होता है कई बार लोग जमा नहीं कराते है और वो लंबे टाइम का due हो जाता है और काफी बड़ा amount हो जाता है उस पे कुछ penalty भी रहती है तो वो tax receipt उनकी जमा है एक नहीं current date तक का tax उन्होंने जमा कराया एक नहीं कराया वो देखना बहुत जरूरी होता है इसके अलावा साथवे documents की बात करें तो plates वगरा में या कई बार विला वपन लेते हैं तो वहाँ पे क्या होता है एक welfare society होती है तो welfare NOC बोलते हैं उसको welfare NOC के अंदर हो गया यदि उस society के अंदर उन्होंने maintenance के charge जमा कराया एक नहीं कराया उनके कोई dues तो नहीं है कई बार बहुत बड़ा due होता है और आदमी property sale कर देता है तो अपने को वह देखना बहुत जरूरी होता है NOC लेना जरूरी होता है या उसकी receipt लेना जरूरी होता है क्योंकि वह maintenance charge वगरा की receipt अपने को लेनी जरूरी होती है आठवे document के अंदर यदे अपन बात करें तो उस property पे कोई court इस्टे तो नहीं है किसी का कोई विवाद तो नहीं चल रहा है कोई नयाया लेका या जो भी है तो वह देखना जरूरी होता है इसके अलावा नहीं पॉइंट की है यदे अपन बात करें वो आपको देखना जरूरी होता है पार्किंग हैग नहीं उन documents के अंदर देखना जरूरी है वो documents देखना जरूरी है और दस्वे documents की बात करें तो उसको आम बासा में mutation बोलते हैं लेकिन जैसे किसी भी authority से यदे अपन plot लेते हैं या विकास प्रादीकर्ण से लेते हैं तो उसकी registry तो हर आदमी करवा लेता है registry के बाद में नाम transfer आपको उस प्रादीकर्ण में या उस नगरिये नगरपालिका में या नगर निगम में जो भी वहाँ पे है वहाँ पे उसको transfer कराना रहता है उसका कोई nominal charge लगते हैं वो later मिलता है तो वो later देखना बहुत compulsory होता है इसके अलवा last जो document है 11, 11 नमबर का जो document है वो है convergence certificate जो आप land खरीद रहे हैं या जो आप loads करीद रहे हैं वो आवाशिये में convert हेक नहीं है कहीं green zone की जमीन तो नहीं है कई वेवसाइक जमीन तो नहीं है वेवसाइक जमीन को कई बार आवाशिये में sale कर देते हैं तो वो देखना बहुत जरूरी होता है इस तरह से ये 11 documents है जो अपने को देखने बहुत जरूरी होते हैं क्योंकि अपन जो land ले रहे हैं या प्लोट ले रहे हैं यदि अपन किसी development authority के या किसी विकास करता से या private नीजी खातेदारी की जमीन से कोई township से में लेते हैं तो इन में अलग documents हो जाते हैं उनके अंदर उस जमीन का मतलब उस जमीन का approved नकसा हो सकता है वो आप कुछ RERA की website पे भी देख सकते हैं तो वो सबसे उसमें ज्यादा documents की इनकी जरूरत नहीं होती है ये ज्यादा तर आ गया resale के अंदर आपन कोई float या कोई जमीन या कोई दुकान कोई वे उससा एक जगें आपन खरीते हैं तो उनमें इन चीजों documents की देखने की बहुत जरूरी होती है दोस्तों आपने मेरा वीडियो देखा इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों गर पर रहें आप सुस्त रहें आप वियस्त रहें और आप मस्त रहें